Friends, welcome to Cognizance IAS. आज Mains Answer Writing Practice का हम लोग का फिफ्थ डे है और हम लोगों ने ऑलरेडी चार डिस्कशन कर चुके हैं जो हमारे यूट्यूब चैनल में आपको मिल जाएगा। चलिए आज के Mains Answer Writing Practice के क्वेश्चंस को डिस्कशन करते हैं जो आपके यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग का एक जो हम लोग को ऑलरेडी पता है कि करंट अफेयर से क्वेश्चंस आते हैं एंड एक ज्योग्राफी से क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाते हैं। अभी जो फिफ्थ जून तक का मैंने सिलेबस बनाया है उसके अकॉर्डिंग, ठीक। तो हम लोग यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चंस को स्टडी करते हैं, क्वेश्चंस क्या कहना चाहता है, उसके बाद डिमांड ऑफ क्वेश्चंस को लेकर के स्टडी करेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्वेश्चंस क्या कहता है, nation wide roll out of the one nation one ration card schemes will play instrument role in the welfare of the migrant worker. और यहाँ पे आपको एनालाइज करने की बात कहा जा रहा है। देखिए यहाँ पे जो आपका कीवर्ड्स है, डायरेक्टिव कीवर्ड्स क्या है, यहाँ पे एनालाइज है। और यहाँ पे एनालाइज का मीनिंग होता क्या है, देखिए जब भी आप एनालाइज का मीनिंग होगा तो यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, सबसे पहले आपका जो भी इशू रहेगा आप उनको ब्रेक करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक। और जैसे आप इसको ब्रेक कीजिएगा, ठीक, तो इनका कुछ डेप्थ पार्ट में जाइएगा, उनका कुछ प्रो मीन्स उनका कुछ एडवांटेज और उनका कुछ चैलेंजेज इशू क्या होगा उस क्वेश्चंस का, उसको आप लिखने की कोशिश कीजिएगा। और लास्ट में आप क्या कीजिएगा, वो जो चैलेंजेज आएंगे और जो होंगे या इशू होगा उस क्वेश्चंस को लेकर के, तो आप उनको एड्रेस करने की कोशिश कीजिएगा, चैलेंजेस को एड्रेस कीजिएगा और उनका एक सॉल्यूशन देने की कोशिश कीजिएगा क्वेश्चंस का, क्वेश्चंस के आंसर्स को। ओके, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हम लोग को यहाँ पे जो क्वेश्चंस कहा जा रहा है कि हम लोग को जो one nation one ration card schemes आया हुआ है, तो ठीक है, one ration one ration scheme card, इसका सबसे पहले बेनिफिशियरी क्या होगा, किन के लिए, यहाँ पे बोला जा रहा है welfare of the migrant people के लिए। यहाँ पे किन के बारे में बोला जा रहा है, welfare of the migrant people, ठीक, ना कि यहाँ पे देखिए क्वेश्चन अगर one nation one ration card schemes आता है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे किन की बात किया जाएगा, पुअर सेक्शंस की बात कर सकते हैं, वल्नरेबल सेक्शंस की बात कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन स्पेशली यहाँ पे बोला जा रहा है माइग्रेंट वर्कर लिए, माइग्रेंट वर्कर के लिए कैसे बेनिफिट है ये स्कीम्स। ओके, सो वही चीज़ यहाँ पे क्वेश्चंस का डिमांड है, ठीक ना। तो यहाँ पे आपको इनका बेनिफिशरी एंड डिसएडवांटेज, क्या क्या चैलेंजेस हो सकते हैं, क्या क्या इशू हो सकते हैं, और गवर्नमेंट ने इसके लिए गवर्नमेंट ने इसके लिए क्या क्या इनिशिएटिव उठाए हुए हैं इन, इन, इनके चैलेंजेस को एड्रेस करने के लिए, ठीक। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग जाते हैं इनका इंट्रोडक्शन पार्ट को। देखिए अगर कभी भी इस तरह क्वेश्चन आए थे इनके इंट्रोडक्शन पार्ट में आप सबसे पहले यहाँ पे ओ एन ओ आर सी का यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, ऑब्वियसली बात है यहाँ पे जो भी आपको ऑब्जेक्टिविटी पता है आप वो यहाँ पे लिखने की कोशिश करेंगे। और ऑब्जेक्टिविटी के साथ साथ आप यहाँ पे माइग्रेंट वर्कर का वेलफेयर कैसे हो रहा है ये भी आप यहाँ पे लिखने की ट्राई करेंगे। जैसे यहाँ पे दिया गया है कि one nation one ration card, one nation and one ration card scheme is the basic objective to provide adequate food grains to the poor section of the country across the country at very low rate. हम लोग को पता है यहाँ पे जो भी वन राशन, राशन कार्ड जो भी रहेंगे, जिनके पास भी रहेंगे, वो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अकॉर्डिंग उन लोग को क्या होगा, सब्सिडाइज रेट पे उन लोग को फूड मिलने वाला है। ओके, तो ये हम लोग का एक्चुअली में ऑब्जेक्टिविटी है। अब देखिए यहाँ पे वो एक्चुअली राशन कार्ड का ऑब्जेक्टिविटी है, one nation one ration card का ऑब्जेक्टिव यहाँ पे एक तो यूनिवर्सल, एक तरफ से यूनिवर्सल कार्ड बनाया जाए, universal access to the food, food grain को लेकर बनाया ताकि एक माइग्रेंट वर्कर को एक तरफ से क्या हो, वेलफेयर हो सके। जैसे यहाँ आप लिखे so the schemes will help to the migrant worker. और यहाँ पे आप अगर हो सकता है तो 37% of its population means migrant worker क्या है यहाँ पे 37% ऑफ पॉपुलेशन है, तो आप यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं ताकि आपका इंट्रोडक्शन बेटर बन सकता है। ठीक, चलिए चलते हैं आज का बॉडी पार्ट पे। इस क्वेश्चंस के बॉडी पार्ट पे चलते हैं। देखिए जब भी आप क्वेश्चंस के बॉडी पार्ट पे जाएँगे तो introductions and, introductions and body part के बीच में एक पैराग्राफ आता है जिनको हम लोग कहते हैं एक तरह से लिंकिंग पैराग्राफ कहा जाता है। ठीक, तो आप ये लिंकिंग पैराग्राफ को एड कीजिएगा ताकि एग्जामिनर को एक तरह से मजा आएगा पढ़ने में कि आगे बच्चा क्या लिखना चाहता है, बंदा क्या लिखना चाहता है। ओके, एक तरह से आप लिंक करना चाहते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट को और बॉडी पार्ट को। ठीक, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है currently ration card can avail there the enlightenment subsidy food grant under the National Food Security Act only from the designated fair price shop within the concern state. Okay, तो यहाँ पे क्या है कि राशन कार्ड, राशन कार्ड हम लोग को जो यहाँ पे मिलता है वो किसके अंडर में लाया गया, कौन से एक्ट के अंदर में लाया गया है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर में लाया गया। और ये एक्ट कब आया था आपका, 2013 में आया था। ठीक ना, अब जब 2013 में जब आया था तो हम क्या कर सकते थे, डेजिग्नेटेड फेयर प्राइस शॉप से हम क्या कर सकते थे, वहाँ पे 3 रुपये के जी राइस, 2 रुपये के जी वीट एंड एक 1 रुपये के जी कोर्स ग्रेन खरीद सकते थे। ठीक ना, कौन, जिनके पास बीपीएल कार्ड है, जिनके पास राशन कार्ड है, वो लोग यहाँ पे राशन खरीद सकते हैं। उन्हीं के लिए दिया गया ताकि एक तरह से फूड अवेल कर सके माइग्रेंट पीपल लोग, पुअर सेक्शन पीपल लोग। ओके, तो यहाँ पे उन्हीं के बारे में बताया गया है। ठीक, तो यहाँ पे मैंने लिंक कर दिया। देखिए अब ये जो है आपका one nation one ration card, ये पायलट प्रोजेक्ट बहुत सारे स्टेट में चल रहा था, लेकिन ये एक्चुअली में नेशन वाइड आपका कब इंप्लीमेंट होगा, 1 जून 2020 से। ठीक, तो यहाँ पे अब आते हैं बॉडी पार्ट को लेकर के। सबसे पहले बॉडी पार्ट में ये देखेंगे कि ये बेनिफिट कैसे होगा, ये बेनिफिट कैसे होगा, means one nation one ration card benefit कैसे होगा माइग्रेंट पीपल के लिए। पहला यहाँ पे ऑप्शन बोला जाता है कि interoperability, interoperability of the ration card. ठीक, तो यहाँ पे आप देखिए कि after the schemes gets implemented at the national level, any PDS can use their ration card at any PDS shop across the country. ठीक, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जैसे मान लीजिए यूपी है और एक महाराष्ट्र है। ठीक, तो यूपी के जो माइग्रेंट, यूपी के जो पीपल हैं, अगर माइग्रेंट करके महाराष्ट्र जाएँगे काम करने को लेकर के वहाँ पे लेबर के रूप में, तो ऑब्वियसली बात है कि उनके पास एक ही राशन कार्ड था, ठीक ना, और एक ही राशन कार्ड है तो वो कहाँ पे यूज होगा, ऑब्वियसली बात है कि वो यूपी में होगा। ठीक, अगर वो महाराष्ट्र माइग्रेट करते हैं तो वो राशन कार्ड वहाँ पे अप्लीकेबल नहीं होता, लेकिन अगर one nation one ration card आएगा तो वो राशन कार्ड आपका महाराष्ट्र में भी अप्लीकेबल हो सकता है। इसलिए यहाँ पे बोला गया है interoperability, interoperability of the ration card. Okay, अब आते हैं यहाँ पे सेकेंड पॉइंट्स को लेकर के। देखिए ये one nation one ration card आपका क्या करेगा, एम्पावर कर सकता है किनको, कंज्यूमर्स को लेकर के।
ठीक, एम्पावरिंग टू द कंज्यूमर। देखिए यहाँ पे कंज्यूमर के पास अल्टरनेटिव ऑप्शंस रहेगा, क्या रहेगा, alternative choice. Okay, alternative choice कहने का मतलब यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे आप बोल सकते हैं अल्टरनेटिव चॉइस को लेकर के कि अगर मान के चलिए कि वो ए शॉपकीपर के पास नहीं जाना चाहता हो या ए शॉपकीपर उनके पास एक तरह से मिसबिहेव या मिस एलोकेट कर रहा हो, तो वो किनके पास जाएगा, बी शॉपकीपर के पास जा सकता है, क्योंकि उनके पास अल्टरनेटिव चॉइस, चॉइस रहेंगे इस जगह पे। ठीक, तो इस तरीके से क्या होगा, कंज्यूमर का एम्पावरमेंट हो सकता है, ठीक ना। और यहाँ पे एक और पॉइंट भी जोड़ सकते हैं, रिड्यूसिंग द सोशल डिस्क्रिमिनेशन भी हो सकता है इस जगह पे, ठीक ना। मान चलिए ए, ए, ए शॉपकीपर सोशल डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है किसी तरीके से, तो वो और क्या करेगा, वो कहीं और जगह से राशन ले सकता है, कहीं और जगह से, कहीं और दुकान से राशन ले सकता है। तो यहाँ से एक तरफ से देखा जा रहा है कि empowering of the consumer, okay, to reduce the hunger. देखिए हम लोग का, अ, जो गवर्नमेंट है, ठीक ना, उसने पहले ही ऑलरेडी हम लोग मिलेनियम डेवलपमेंट गोल 2015 तक था, अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2030 तक है। तो अगर नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट आता है तो इससे एक तरह से क्या होगा, ऑब्वियसली बात है जो हंगर होगा हम लोग के देश में वो क्या होगा, रिड्यूज होगा। और अगर हंगर रिड्यूज होगा तो हम लोग का एक तरफ से टारगेट जो दिया गया है वो भी एक तरफ से क्या होगा, फुलफिल हो जाएगा। जैसे हम लोग का टारगेट दिया गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में ending the hunger in 2013। Okay, last point यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, it also aim to remove the chance of the anyone holding more than the one ration card to avail the benefit from the, okay, benefit from the different state. तो यहाँ अगर एक से ज़्यादा, अगर मान के चलिए एक बंदा है ए बी सी, ओके, इनके पास यूपी में भी एक राशन कार्ड है, एमपी में भी राशन कार्ड है, ठीक, तो ये एक तरह से क्या करेंगे, तीन राशन कार्ड की जगह पर उनके पास क्या रहेगा, एक ही राशन कार्ड रहेगा जो सर, जो ऑल स्टेट में यहाँ पे क्या रहेंगे, अप्लीकेबल हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे आप इस पॉइंट को लिख सकते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे आप जाने से पहले मैं थोड़ा सा one nation one ration card बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पे जो था पहले से ही, अ, पहले से ही यहाँ पे आपका देख सकते हैं कि इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट पीडीएस सिस्टम आ गया था दो हज़ार अठारह, अठारह में, 2018 में आ चुका था। देखिए यहाँ पे साफ साफ कह रहा है कि इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट मीन्स क्या है, यहाँ पे एक तरह से पीडीएस सिस्टम में रिफॉर्म की बात किया जा रहा है। ओके, तो रिफॉर्म की बात किया जा रहा है, ये 2018 में ऑलरेडी आ चुका था, ठीक, लेकिन अच्छे तरीके से रिफॉर्म नहीं हो पाया था, इसलिए हम लोग one nation one ration card को यहाँ पे ला रहे हैं, ठीक ना। लेकिन हाँ, ये इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट पीडीएस सिस्टम एक तरह से क्या करेगा, एक तरह से ये हम लोग को टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म दे सकता है for the inter state portability of the ration card के लिए। कहीं कहीं तो ये अप्लाई अभी भी हो रहा होगा, इसीलिए। ओके, अब आते हैं यहाँ पे चैलेंजेस को लेकर के। देखिए यहाँ पे चैलेंज को लेकर के हमने यहाँ पे क्या किया, लिंकिंग किया पैराग्राफ को, ठीक, जैसे यहाँ पे लिंकिंग किया तो यहाँ पे लिंकिंग किया, जैसे कि नेक्स्ट बॉडी के नेक्स्ट पार्ट में हम लोग जा रहे हैं, ठीक, नेक्स्ट पार्ट क्या हो सकते हैं, चैलेंजेस क्या होंगे, one nation one ration card का इशू क्या होगा, तो हम लोग उसको डिस्कस करते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं this system is based on the technological solution. अब ऐसा क्यों कहा गया है कि ये टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन है, ठीक, ये ऐसा क्यों कहा गया कि ये टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन है, टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन। देखिए यहाँ पे क्या होगा ना कि अगर one one nation one ration card होगा तो आपको यहाँ पे बेनिफिशियरी जो रहेंगे वो किनके थ्रू, वो beneficiary through the biometric, biometric authentication होगा। अदरवाइज कर सकते हैं कि electronic point of sale device install at the fair price shop में इंस्टॉल ऑलरेडी रहेगा। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, डिजिटलाइजेशन किया जा रहा है यहाँ पे। ऑब्वियसली बात अगर डिजिटलाइजेशन होता है तो ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज होगा, करप्शन रिड्यूस होगा इस जगह पे। लेकिन यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन को लेकर के seeding the ration card with the Aadhaar, okay, seeding the ration card with the Aadhaar, ये देखने को मिल रहा है, सीडिंग द राशन कार्ड। अब देखिए यहाँ पे जब भी आप राशन कार्ड को लिंक करते हैं आधार कार्ड से, तो ऑब्वियसली हम लोग को पता है कि बहुत सारे सेक्शंस हमारे जो पुअर सेक्शंस पीपल होते हैं उनके पास आधार कार्ड भी नहीं होते हैं। ठीक, जब उनके पास आधार कार्ड नहीं रहेंगे तो वो नेशनल फूड सिक्योरिटी के अंदर में फूड को कैसे अवेल कर पाएंगे। ओके, तो ये एक प्रॉब्लम हो सकता है। सेकंड पॉइंट पे यहाँ पे हम जाते हैं लैक ऑफ डेटा को लेकर के। देखिए यहाँ पे हम लोग को यही नहीं पता, ये हम लोग को नहीं पता है कि अगर यूपी गवर्नमेंट, यूपी से अगर एमपी में माइग्रेंट वर्कर माइग्रेंट कर रहा है, लेबर अगर माइग्रेंट कर रहा है तो कितना डेटा है, मतलब मीन्स कितने लोग माइग्रेंट किए, ये डेटा हम लोग को अवेलेबल ही नहीं है, अच्छे तरीके से पता ही नहीं है। तो हम लोग कैसे एक पॉलिसी को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अच्छे तरीके से, जैसे ये स्कीम्स है one nation one ration card, इनको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे जब हम लोग के पास डेटा ही नहीं रहेगा तो, ठीक ना। तो यहाँ पे एक डेटा का कमी दिखा जा रहा है, ठीक। तो सबसे पहले डेटा को यहाँ पे प्रोसेसिंग में लाएंगे, उनके बाद ही अगर one nation one nation one ration card को यूज करते हैं तो बहुत बेनिफिट हो सकता है। ठीक, अब आते हैं यहाँ पे प्रोन टू करप्शन। देखिए एक तरफ से बोला जाता है कि one nation one ration card क्या है, एक तरफ से फेडरलिज्म के अगेंस्ट में माना जाता है, ठीक, फेडरलिज्म के अगेंस्ट में। तो वही यहाँ पे बोला जाता है every state has its own rule of the PDS. जैसे कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने यहाँ पे बोला था कि सबका, सारे स्टेट गवर्नमेंट का क्या होता है कि पीडीएस सिस्टम को कैसे इंप्लीमेंटेशन करना है वो उन पे डिपेंड करता है, किन पे, स्टेट गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर one nation one ration card आ जाएगा तो एक तरफ से सेंट्रल गवर्नमेंट का यहाँ पे क्या होगा, इंटरवेंशन होगा। जब सेंट्रल गवर्नमेंट का इंटरवेंशन होगा, जहाँ पे ऑलरेडी पीडीएस सिस्टम में करप्शन देखा जाता था वहाँ पे और भी करप्शन देखने को मिलेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे बोला जा रहा है कि every state is own rule of the PDS, if the ONRC is implemented it will further boost the corruption in an already corrupted PDS. Okay, last point यहाँ पे बोला जाता है logistic issue. NFPS receive the monthly quota of the product strictly in accordance with the number of the people assigned to the, so ONRC will fully operational would disrupt the practice. यहाँ पे कहने का मतलब ये बोला जा रहा है कि मान के चलिए कि ए शॉपकीपर के पास 50 केजी राशन है, ओके, 50 केजी राशन है फॉर 50 पर्सन्स, ठीक। तो ये जो डेटा है, और मान के चलिए कि इस राशन ये यूपी में काम, ये एमपी, अ, महाराष्ट्र में काम कर रहा है ये राशन वाला, ठीक। तो कोई माइग्रेंट वर्कर आएगा यूपी से और यहाँ पर राशन खरीदेगा, मान के चलिए कि 50% की जगह यहाँ पे कितना हो जाएगा, 100% हो जाएगा। तो हम लोग को ये तो नहीं पता रहेगा ना कि कितने परसेंट वहाँ, कितना परसेंट वहाँ पर आ करके राशन खरीदने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रॉब्लम हो सकता है कि मंथली कोटा को लेकर के, ठीक ना। तो यहाँ पे प्रॉब्लम जैसे 50 केजी यहाँ पे 50% लेते थे, लेकिन अब यहाँ पे क्या होगा, 50 केजी यहाँ पे 100% लेंगे और ये पता भी नहीं रहेगा कि ये नंबर्स कितना इंक्रीज हो सकता है और कितना डिक्रीज हो सकता है इस जगह पे, ठीक। तो ये सब चीज़ को देखने को यहाँ पे मिलेगा, ये सब चैलेंजेस हो सकते हैं। देखिए, और यहाँ पे करप्शन भी इंड्यूस हो सकता है कि राशन जो शॉपकीपर रहेंगे वो एक तरह से करप्शन कर सकता है, वो दिखा देगा 100% का, जबकि लेगा कितने परसेंट, 50 ही परसेंट को, 50% ही वहाँ पे परचेज कर रहे हैं फूड ग्रेन को। ओके, तो यहाँ पे और क्या-क्या होना चाहिए, गवर्नमेंट का इनिशिएटिव क्या होना चाहिए, यहाँ पे चैलेंजेस को, यहाँ पे लिंकिंग पैराग्राफ मैंने दिया, तो गवर्नमेंट क्या यहाँ पे चैलेंजेस, मतलब एक तरफ से जो चैलेंजेस हैं उनको कैसे एड्रेस करना चाहिए। तो आप यहाँ पे गवर्नमेंट का कुछ इनिशिएटिव को ले सकते हैं, अदरवाइज आप, आप अपना ओपिनियन यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पे जब आप अपना ओपिनियन लिखिएगा तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि सोशल ऑडिटिंग होना चाहिए, must be made mandatory to measure the performance of the O N R C. देखिए अभी मैंने यहाँ पे बोला ना लैक ऑफ डेटा को लेकर के, तो लैक ऑफ डेटा को लेकर के यहाँ पे बोला, तो यहाँ पे सोशल ऑडिटिंग होना चाहिए, कितना परसेंट माइग्रेट कर रहे हैं एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, ठीक, ताकि एक तरह से परफॉर्मेंस इंक्रीज हो सके और इंप्लीमेंटेशन अच्छे तरीके से हो स्कीम्स का। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, to remove the, to remove the seeding the ration card with Aadhaar card. देखिए राशन कार्ड अगर आधार कार्ड से लिंक होता है तो ऑब्वियसली ये तो प्रॉब्लम होगा, क्यों ना आधार कार्ड इनको भी रखा जाए, लेकिन आधार कार्ड के साथ साथ अदर अनदर आइडेंटिटी कार्ड को भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाए, ताकि एक तरह से पुअर सेक्शन ऑफ पीपल क्या कर सके, अच्छे तरीके से राशन कार्ड को अवेल कर सके and one one nation one ration card को स्कीम को फुली तरीके से यूटिलाइज कर सके, ठीक। लास्ट पॉइंट यहाँ पे ये बोला जाता है, काफ़ी अच्छा पॉइंट बोला जाता है, जैसे कि यहाँ बोला जा रहा है national food security act defined as a food security, नाम से ही पता चल रहा है फूड सिक्योरिटी को लेकर डिफाइन किया गया है, क्यों ना इसको हम न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी बोला जाए, ठीक, ऐसा बोल दिया जाए कि national nutritional security act. Okay, देखिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये कहा जा रहा है इस जगह पे, जो फूड सिक्योरिटी है ये एक तरफ से क्वांटिटी को मेजर करता है, जबकि न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी एक तरफ से क्या बताता है, क्वालिटेटिव को मेजर करता है। तो दोनों में काफ़ी डिफरेंसेस है, ये क्वांटिटी चीज़ को मेजर करता है, क्वालिटी चीज़ को मेजर करता है। जैसे कि यहाँ पे आप राइस ले रहे हैं, वीट ले रहे हैं, तो ये एक तरह से क्या है आपका, इससे हेल्थ प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं हो सकता है, ठीक ना, इससे सिर्फ आपका पेट भरा जा सकता है, ठीक। लेकिन यहाँ पे क्वालिटेटिव में क्या होगा आपको कि न्यूट्रिशनल न्यूट्रिशन रिच प्रोटीन आपको मिलने वाला है यहाँ पे, जैसे कि आप एग ले लीजिए, मिल्क ले लीजिए, ये सब आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो एक तरह से क्या होगा, आपका हेल्थ भी बेस्ट हो सकता है और इंडिया का मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स भी यहाँ पे रिड्यूस हो सकता है, ठीक। तो हम लोग को कहाँ पे सपोर्ट करना चाहिए, एक तरह से फूड सिक्योरिटी की तरफ ना छोड़ करके न्यूट्रिशन सिक्योरिटी की तरफ जाना चाहिए, ठीक ना। ताकि देखिए ऑब्वियसली बात है कि अगर फूड सिक्योरिटी मिलता है तो उनसे आदमी का सिर्फ पेट ही बढ़ा जा सकता है, लेकिन न्यूट्रिशन सिक्योरिटी मिलता है तो वो हेल्दी रहेगा माइंड से भी एंड बॉडी से भी, ठीक।
अब आते हैं यहाँ पे, जैसे देखिए न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी और सारे प्रोग्राम में दिया जा रहा है, जैसे आप देख सकते हैं पोर्टेबिलिटी, पोर्टेबिलिटी तो integrate child development, mid day meal scheme में दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि poor migrant household can't be neglected, should be made portable. मतलब यहाँ पे न्यूट्रिशन सिक्योरिटी से एक तरफ से डिप्राइव किया जा रहा है माइग्रेंट वर्कर को लेकर के, ठीक। ये हम लोग तीन चार पॉइंट्स यहाँ पे लिखे, तो आप बहुत सारे पॉइंट्स को यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे फिजिकल बर्डन काफ़ी ज़्यादा होता है चैलेंजेस को लेकर के, तो जब फिजिकल बर्डन स्टेट को होगा, अगर माइग्रेंट वर्कर जैसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट, गुजरात गवर्नमेंट में माइग्रेंट लेबर काफ़ी ज़्यादा जाते हैं, तो इन लोगों को फिजिकल बर्डन हो सकता है काफ़ी ज़्यादा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, ओके, क्योंकि वहाँ फूड ग्रेन्स काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट होंगे, ठीक। तो एक तरह से जब फिजिकल बर्डन वहाँ पे होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट वहाँ पे क्या करेगी, उन लोगों को एक तरह से पैसे प्रोवाइड कर सकती है ताकि एक तरह से उनको सपोर्ट मिले, किनको, स्टेट गवर्नमेंट को, ओके। सो अब आते हैं यहाँ पे कंक्लूजन पार्ट्स को लेकर के, ठीक। जब कंक्लूजन पार्ट्स को लेकर आते हैं तो यहाँ पे आपको एक तरह से सपोर्ट करना पड़ेगा जो अभी करंट माइग्रेंट क्राइसिस, क्राइसिस हो रहा है, ठीक ना, should be seen as opportunity to develop the national migrant policy. तो यहाँ पे गवर्नमेंट को ऐसा पॉलिसी अपनाना चाहिए ताकि एक तरह से माइग्रेंट वर्कर का प्रोडक्ट-, प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज हो, लिविंग कंडीशन भी इंक्रीज हो एंड सोशल सिक्योरिटी भी उनको मिल सके अच्छे तरीके से, ठीक। तो इस one nation one ration card के जरिए से हो सकता है कि माइग्रेंट वर्कर को थोड़ा बहुत कुछ रिलीफ मिले और बाद में भी आगे चल के रिलीफ मिले। अगर ये अभी जैसे लॉकडाउन का सिचुएशन है ना, तो बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर माइग्रेट करके आ रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पे ये इश्यू देखा जा रहा है, लेकिन लॉकडाउन जब खत्म हो जाएँगे आफ्टर सिक्स मंथ, जब सारे सिचुएशंस नॉर्मल में हो जाएँगे, तब फिर माइग्रेंट वर्कर बाहर जाएँगे, तो उस टाइम भी इस स्कीम्स को इम्प्लीमेंट करना बहुत अच्छा रहेगा, ठीक। और एक तरफ से देखा जाएगा कि ये स्कीम्स काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिवल रहेगा। देखिए कोई ना कोई हर स्कीम में कुछ ना कुछ लोचा तो रहता ही है, मतलब मीन्स कहा जाए कि लूप फॉल तो रहता ही है, ठीक। तो चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि ये ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक। तो write the notes on the origin of the earth and planet in the solar system. देखिए यहाँ पे also examine how the scientific study birth of the planet in universe. देखिए यहाँ पे बॉडी पार्ट में आपका दो क्वेश्चंस लिखा हुआ है, दो क्वेश्चंस का आंसर देना है। जैसे कि first question write the notes on the origin of the earth and planet the solar system, and second question आपका examine how the scientist study birth of the planets in the universe, ठीक। तो इधर स्टडी करने से पहले यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि यहाँ पे अगर आप लोग को पता होगा तो आप लोग सबसे पहले जैसे ओरिजिन ऑफ अर्थ जब हुआ था तो अर्लियर थ्योरी हम लोग का कौन सा आया हुआ था, नेबुलर थ्योरी था, ठीक। इसको अर्लियर थ्योरी कहा जाता है। अर्लियर थ्योरी इसको इसलिए कहा जाता, कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ओरिजिन ऑफ अर्थ के बारे में ही बताया गया था, ठीक, और सबसे पहले यही आया था। उसके बाद 1796 में लैपलेस ने रिवाइज नेबुलर थ्योरी का कॉन्सेप्ट दिया, नेबुलर मतलब होता है क्लाउड, ठीक। फिर 1990 में आपका आया जम्बलिन आया और रिवाइज किया नेबुलर हाइपोथेसिस को लेकर के, ठीक, और उसने कॉन्सेप्ट दिया वंडरिंग स्टार का कॉन्सेप्ट दिया। ओके, देखिए ये कॉन्सेप्ट क्या था वंडरिंग स्टार को लेकर के, देखिए पहले से सन था यहाँ पे और ये एक वंडरिंग स्टार है, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो मैटर है इनका ग्रेविटेशन फोर्स ज़्यादा है, तो ये मैटर यहाँ से निकलेगा, जिनको हम लोग एक तरफ से क्या कहते हैं, सिगार, तो सिगार कहते हैं इनको, ठीक ना। Cigar shape escape due to the gravitational force of the wandering star. Okay, तो ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रहा था। अब ये जैसे यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ, देखिए ये जैसे हुआ, मैं लिख देता हूँ, ये एक्सेस करके फॉर्मेशन हो जाएगा, तो ये एक पेचेज बन जाएगा यहाँ पे, ठीक। और ये जो पेचेज बनेगा तो ये कंडेंसेशन फॉर्म में ओवर द टाइम क्या होगा, ये एकदम से प्लेनेट का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद आपका यही थ्योरी को फिर से रिवाइज किया गया था, नेबुलर थ्योरी को, कब, 1950 में, 1950 में नेबुलर थ्योरी को फिर से रिवाइज किया गया था। और यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिया गया था कि जो ये सन है, ठीक, और इसके जो चारों तरफ जो मैटर्स होते हैं तो इनको नाम दिया, ये जो मैटर्स होते हैं यहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स हैं और हाइड्रोजन है एंड हीलियम है, ठीक। और यही डस्ट पार्टिकल हाइड्रोजन हीलियम आपस में क्या करते हैं, कोलाइड करते हैं, फ्रिक्शंस होता है इन लोग के बीच में, ठीक ना। और जब ये फ्रिक्शंस होता है तो एक तरफ से फ्रिक्शंस होता है, फिर एक तरफ से ये फॉर्मेशन होता है डिस्क का, ठीक। और यहाँ पे क्या होता है, एक तरफ से it's then it is a condense form of the planet, ठीक। तो ये जब धीरे धीरे कंडेंस होते हैं तो इनका प्लेनेट का फॉर्मेशन हो जाता है। ये आपका नेबुलर थ्योरी में कहा गया था, ठीक ना। तो वही मैंने यहाँ पे क्या किया एक तरह से आप देख सकते हैं कि मैंने इंट्रो पार्ट में डाला है बहुत अच्छे तरीके से, origin of the earth, earlier Immanuel Kant, earlier Immanuel Kant gave the, देखिए इमैनुअल कांत आपका जर्मन फिलोसफर थे, gave the nebular hypothesis which further revise by the Laplace in 1796। In this way big bang theory given by the Edwin Hubble in 1920 on the origin of the universe helps to understand the origin of the universe as well as a planet, ठीक। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो आपका बिग बैंग थ्योरी है ये आपका मॉडर्न थ्योरी कहलाता है, ठीक। और जब ये मॉडर्न थ्योरी कहलाता है तो इनको बोला जा सकता है कि यहाँ पे ओरिजिन ऑफ अर्थ के बारे में भी बताया गया है, other and as well as origin of universe के बारे में भी यहाँ पे बताया गया है, ठीक। तो मैंने यहाँ पे लिंकिंग पैराग्राफ थोड़ा डाला है जो आप पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे स्पेशली डायरेक्ट क्वेश्चन ये ज्योग्राफी के, तो यहाँ पे आप बोल सकते हैं नेबुलर थ्योरी और बिग बैंग थ्योरी के बारे में यहाँ नेबुलर थ्योरी लिखा गया, नेबुलर होगा, ठीक। तो ये एक तरह से अर्लियर थ्योरी है और ये एक तरह से मॉडर्न थ्योरी है। तो मैंने वही चीज़ को यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, ठीक। जैसे कि लिखते हैं large rotating cloud of the interstellar dust and gas called solar nebula composed of hydrogen and helium started rotating and contracting. Second point बोला the angular movement and gravity of this disc flatten the cloud in the disc, जो मैंने यहाँ पे भी बताया। The centre of the nebula collapsed within itself. और यहाँ पे एक तरह से क्या हो रहा है, giving rise to the sun while the peripheral material started collapsing together and gave rise to the planet like earth. यहाँ का प्लेनेट लाइक अर्थ दिया जा रहा है, ठीक। जो ये पैचेज जो फॉर्मेशन हुआ ना इस जगह पे, अभी मैंने यहाँ पे डिस्कस किया, हाँ ये देखिए, ये पेचेज जो फॉर्मेशन हुआ, तो फिर ये कंडेंस हुआ तो एक तरह से क्या प्लेनेट का फॉर्मेशन हो रहा है। This primordial earth was violent world characteristic by the lava flow, volcanic eruption, ठीक ना। Now outer surface cooled over the time, फिर एक तरफ से क्या हो गया, प्लेनेट का फॉर्मेशन वहाँ पे हो जाता है। देखिए बिग बैंग थ्योरी आपका मॉडर्न थ्योरी है, इसको एक तरफ से बोला जा सकता है इसको एक्सपेंडिंग द यूनिवर्स थ्योरी या एक्सपेंडिंग यूनिवर्स। मतलब ये देखिए एक छोटा सा एटम है, सिंगल एटम है, इसमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, ठीक, डेंसिटी भी काफ़ी ज़्यादा है, बट वॉल्यूम इसमें क्या है, कम है। लेकिन ये एक दिन क्या हुआ, एक्सपेंड करना स्टार्ट किया after 13.7 billion year ago, और ये एक्सपेंड कर रहा है, अभी भी एक्सपेंड कर रहा है। लोग उसको मानते हैं, मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड थ्योरी है कि ये अभी भी एक्सपेंड कर रहा है हम लोग का यूनिवर्स। ओके, लेकिन steady state, steady state state theory of false just इसको अपोजिट है, वो बोलते हैं कि नहीं कुछ एक्सपेंड नहीं कर रहा है, जस्ट कांस्टेंट है हम लोग का यूनिवर्स। ठीक, तो यहाँ पे सिर्फ आप दो थ्योरी के बारे में लिख सकते हैं, काफ़ी एनफ है। तो यहाँ पे आप जाते हैं देखते हैं कि इसका बॉडी पार्ट में बिग बैंग थ्योरी को क्या लिखेंगे। देखिए in the beginning of the all the matter from the universe, ठीक, exist in one place in the form the tiny ball having small volume, infinity temperature and infinity density की बात कर रहा है यहाँ पे। ठीक, सेकंड पॉइंट यहाँ पे बोला जाता है about thirteen point seven thirteen point seven billion year ago this tiny ball exploded and lead to the huge expansion. Okay, within the first 3 minute from the big bang event, big bang event the first atom begin to form. फिर इसके बाद टेम्परेचर यहाँ पे हल्का सा ड्रॉप हुआ, ठीक ना, उसके बाद यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है। ठीक, देखिए इसको मैं अच्छे से तरीके से समझाता हूँ। मान चलिए ये सन है, इनके चारों तरफ dust particle hydrogen and helium भरा पड़ा हुआ है, ठीक, हाइड्रोजन एंड हीलियम पूरा भरा पड़ा हुआ है, ठीक ना। अब ये जो हाइड्रोजन हीलियम है इनको जनरली हम लोग क्या कहेंगे, एक तरफ से इस, इस पॉइंट्स को हम लोग कहते हैं प्लेन, प्लेनेथिसिमलास। ओके, प्लेनेथिसिमलास कहते हैं। और ये जब कंडेंस, जब कंडेंस होकर जब ये फॉर्म बनता है तो एक पैचेज का फॉर्मेशन कर देता है इस तरह करके, ठीक। और जैसे ये पैचेज का फॉर्मेशन करता है इसको बोलते हैं कंडेंस फॉर्म। लेकिन ये प्लेनेट अभी तक नहीं बना है। जब ये एक पार्टिकल, ये एक बॉडी और ये एक बॉडी जब आपस में मर्ज होते हैं तब जाके प्लेनेट का फॉर्मेशन होता है, ठीक ना। तो यहाँ पे प्लेंथिस, तो यहाँ पे प्लेंथिसिमलस का कहने का मतलब क्या है, प्लेंथिसिमलस का मतलब यहाँ पर ये होता है कि large number of the small body, ठीक, तो उसी को प्लेंथि, प्लेंथिसिमला कहा जाता है, ठीक। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि within the nebula stars are localized as a lump of the gases, the gravitational force within the lumps lead to the formation of the core of the gases, cloud and dust developed around the gas core, ठीक ना। तो यहाँ पे आपका एवोल्यूशन ऑफ अर्थ में आपका एक कॉन्सेप्ट आता है प्रोसेस ऑफ एक्रिएशन, ठीक। प्रोसेस ऑफ एक्रिएशन आपका डिपेंड करता है किस पे, ठीक, ये आपका on the basis of density पर रहता है। और ऑन द बेसिस इस, इसके पीछे रीजन क्या है, due to the gravitational force. Okay, तो वही चीज़ यहाँ पे बोला गया है। Further larger body forming by collision gravitational interaction between the smaller body, यहाँ पर भी मैंने, मैंने बोला, ठीक। Finally this planetary form the fewer larger body called as a planet. तो ये दो प्लेनेट आपस में मर्ज हो, ये दो जो पेचेज है आपस में जब मर्ज होंगे तो फाइनली प्लेनेट का फॉर्मेशन होगा, लेकिन उसके पहले कंडेंसेशन का, कंडेंसेशन फॉर्म में आएगा।
अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बॉडी का नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी क्वेश्चंस के क्वेश्चंस का दो पार्ट था, सेकंड पार्ट पे चलते हैं। ठीक, देखिए सेकंड पार्ट में यहाँ पे बोला scientist use the examine the formation of the earth by considering. तो यहाँ पे आज के डेट में साइंटिस्ट किस तरीके से अर्थ को स्टडी करते हैं, ओरिजिन ऑफ द अर्थ को लेकर के, ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स को लेकर के किस तरीके से स्टडी कर रहे हैं। तो ऑलरेडी हम लोग को पता है मेट्रॉइड्स को लेकर के स्टडी कर सकते हैं, meteoroids which fall to the earth, अगर desperation to know about the universe, so scientist start making the assumption करना स्टार्ट कर दिए। फर्स्ट टेलीस्कोप जो यहाँ पे आया था एक तरह से वो भी एक तरह से यूनिवर्स के बारे में और स्पेस के बारे में बताने लग गया। इससे पता चलता है कि, अ, पृथ्वी का कैसे ओरिजिन हुआ है, यूनिवर्स का कैसे ओरिजिन हुआ है। फर्स्ट जब टेलीस्कोप आया था हम लोग का स्पेस टेलीस्कोप हबल, उनसे और ज़्यादा आइडिया लगने लगा कि किस तरीके से हम लोग का यूनिवर्स एंड अर्थ का ओरिजिनेट हुआ है। डिफरेंट डिफरेंट प्लेनेटरी मिशंस को लेकर, जैसे मार्स ऑर्बिट मिशन हो गया आपके, इवन हॉरिजॉन्टल टेलीस्कोप हो गए जो एक तरह से स्टडी करता है ब्लैक होल को the centre of the Milky Way को मिल्की वे में, तो ये भी एक तरह से हम लोग को बताता है कि ओरिजिन किस तरीके से हो रहा है। स्पेस स्टेशन भी हम लोग को बताता है, जियोलॉजिकल एक्सपेरिमेंटल ऑन अर्थ और वॉल्केनो, वॉल्केनो भी बताता है, जैसे कि अगर कोई वॉल्केनो से अर्थ का मटेरियल बाहर आता है इंटीरियर से, तो एक तरह से ये क्या बता रहा है। तो अगर हम उसके, अ, मेटल, मटेरियल को स्टडी करेंगे तो हम लोग को ये बताएगा कि हम लोग का और हम लोग का स्टार्टिंग फेज कैसा था, किस तरीके से अर्थ का ओरिजिनेट अर्थ का ओरिजिन हुआ एंड यूनिवर्स का ओरिजिन हुआ। तो एक तरह से आइडिया दे सकता है स्मॉल अमाउंट में। ओके, तो यहाँ पे आप बॉडी पार्ट को भी लिख सकते हैं, अदरवाइज नहीं भी लिख सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि ये स्टेट, स्टेट, स्टेटिक पोर्शन का स्टेटिक पोर्शन है, ठीक ना। अगर, अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, बट वन एंड टू लाइन में आप लिख सकते हैं अगर लिखने का मन हो तो। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया, so theory on, so theory on origin of the earth and planet are evidence by the current technology and space development programme today we also get know about the other galaxy and try to communicate with the other planet like the earth. मतलब बोलने का मतलब ये है कि यहाँ पे अभी हम लोग का टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो रहा है, तो हम लोग और अच्छे तरीके से यूनिवर्स को समझ सकते हैं। ओके, और ओरिजिन ऑफ अर्थ के बारे में भी समझ सकते हैं। अभी हम लोग यूनिवर्स को अच्छे तरीके से नहीं समझे हैं। ठीक, चलिए देखते हैं कल का क्वेश्चंस में क्या है। देखिए कल का क्वेश्चंस में यहाँ पे एक करंट अफेयर से दिया गया है और एक स्टैटिक पोर्शन से। पहला क्वेश्चन बोला जा रहा है critically examine the role of the MSME sector is the refer to the growth of the Indian economy. Okay, तो यहाँ पे आपको क्रिटिकली एग्जामिन करना है एमएसएमई सेक्टर को लेकर के, और वो किस तरीके से एक तरफ से इंडियन, इंडियन इकोनॉमी में ग्रो का पैरामीटर बना के रखता है। मीन्स बोल सकते हैं कि एमएसएमई सेक्टर किस तरीके से ग्रो कर सकते हैं इंडियन इकोनॉमी को लेकर के। ठीक, सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे डायरेक्ट स्टैटिक पोर्शन से है, explain the evolution composition structure of the earth earth atmosphere. यहाँ पे तीन पार्ट है क्वेश्चंस के, evolution of the atmosphere, composition of the atmosphere and structures of the atmosphere. So और सुनिए यहाँ पे क्या है कि अगर आपको इस क्वेश्चंस का आंसर लिखना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जा करके वहाँ पे आंसर सबमिट कर सकते हैं, जो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे टे-, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है और टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ पर आप जा करके इस क्वेश्चंस के आंसर को सबमिट कर सकते हैं। आपका विद इन फोर्टीन एट आवर के अंदर में आपका क्वेश्चंस का, आपके Answer Sheet का एवोल्यूशन हो जाएगा। Okay, so thank you, thank you very much.